Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, कलर्स के इस अपकमिंग एपिसोड में हम क्या देखेंगे उसे जानने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, और हाँ, वीडियो अच्छी लगा करे तो प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। शेयर के स्टार्टिंग में ही दिखाएंगे कि यहाँ पे जो साक्षी होती है ना, वो, वो देविका के कमरे में आती है और रवि को चाय देने के लिए कहती है। तो रवि बैठा हुआ मोबाइल में देविका की फ़ोटो देख रहा होता है, एकदम से वो उठ के बैठ जाता है। तो साक्षी उसको चाय देती है।
वो चाय पीता है तो साक्षी कहती है कि जीजू चाय अच्छी नहीं बनी ना, दी जितनी अच्छी नहीं बनी होगी। रवि सोचता है कि साक्षी की जो देविका ने चाय बनाई थी तो कैसे कह रहा था चाय थोड़ी फीकी है, लेकिन अब तुम्हारी बातों से मीठी हो गई है। तो साक्षी कहती है, कहता नहीं साक्षी चाय अच्छी बनी है, ऐसी कोई बात नहीं, ऐसा क्यों कह रही हो। साक्षी कहती है दी जीजू मैं समझ सकती हूँ कि इस समय आपकी क्या हालत है, जीजू दी मिल तो जाएगी ना। तो रवि कहता है हाँ क्यों नहीं मिल जाएगी, ज़रूर मिल जाएगी। साक्षी मैं वहाँ तक पहुँच भी गया था, लेकिन मेरे वहाँ पहुँचने से पहले ही वो लोग देविका को कहीं और ले गए थे। कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या करूँ कैसे करूँ, कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है। मुझे तो ये नहीं समझ में आ रहा है कि आखिर ये सब किया किसने है, क्यों किया, ना कोई कॉल आया, कुछ भी नहीं समझ में आ रहा। तभी फिर साक्षी एकदम से कहने लगती है पता नहीं दी किस हाल में होगी, कुछ समझ में नहीं आ रहा दी कैसी होगी। तभी वो रोने लगती है। रवि देखता है कि साक्षी रोने लगी तो एकदम से उठ के छुपाता है उसको कि साक्षी परेशान मत हो, देविका मिल जाएगी। वो उसको चुप करा रहा होता है। तभी वहाँ पे मोंटी आ जाता है और मोंटी आता है, कहता है कि, तो रवि कहता है क्या हुआ मोंटी। मोंटी कहता कुछ नहीं भैया ज़रा बाहर आइए। कहता है क्यों क्या हुआ। कहता आइए तो सही ज़रा बाहर।
रवि कहता है मोंटी क्या बात है। एकदम से वो भागता हुआ बाहर जाता है तो वहाँ देखता है सारे लोग खड़े होते हैं। वो कहता है कि ऐसे क्यों देख रहे हैं मुझे, क्या बात है। तभी फिर वहाँ पे एक पार्सल रखा हुआ होता है। वो देखता है कि वहाँ पे देविका की साड़ी का एक टुकड़ा रखा हुआ, उसे याद आती है पूरी कहानी कि उसने वो देविका को साड़ी गिफ्ट की थी और देविका को वो ला के दी थी। तो देविका ने कहा था कितनी प्यारी साड़ी है ना रवि। कहता हाँ मैं ये तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आया हूँ। तो कहती और ये साथ में रोज़ भी, ये तो मुझे बहुत पसंद है और ये साड़ी का कलर कितना प्रिटी है ना रवि। तो रवि कहता है हाँ और ये तुम पे बहुत अच्छी लगेगी। तो कहती है हाँ पर ये क्यों लेके आए, क्या ज़रूरत थी। तो वो कहता है क्यों मैं तुम्हें दे नहीं सकता, मेरा मन हुआ तो मैं तुम्हारे लिए लेके आया ये गिफ्ट।
तो वो उसे याद आता है, फिर वो जो है उसको गिफ्ट देता है अपनी पूरी जो है उसको याद आता है कि उसने कैसे दिया था एकदम से वो उसे। फिर वो सोचता है ये साड़ी तो वही है ना, और वो रोने लगता है। फिर ये लोग संभालने लगते हैं उसको। मंजू जी कहती हैं कि मैंने ये नहीं सोचा था कि ऐसा हो जाए उसके साथ, मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा था। हाँ मैं उसे पसंद नहीं करती थी पर ऐसा नहीं सोचा था। और ये लोग बहुत रवि को चुप कराते हैं। तभी क्या होता है कि ये लोग चुप ही करा रहे होते हैं उसको, वही सब चीज़ें याद आ रही होती हैं। और इधर साक्षी भी बहुत रोती है तो मोंटी उसको चुप कराने लगता है। और इधर मंजू जी और एडी ये सब मिलके रवि को समझाते हैं कि रवि कि कुछ नहीं, शांत हो जाओ, सब ठीक हो जाएगा। फिर इधर एडी जो होता है ना, वो एक साथ में एक एनवलप भी होता है, उसमें एक देखता है कि पर्चा रखा होता है, उसको पढ़ता है। पढ़ के वो हैरान हो जाता है, वो रवि को देता है, रवि उसको पढ़ के और भी ज़्यादा परेशान होता है। उसमें दे, देविका के बारे में लिखा होता है। वो पूछता है कि ये देख के कौन गया है पार्सल, तो वो लोग कहते हैं हमें नहीं पता। मंजू जी कहती मुझे नहीं पता। तभी उनके भाई जो विक्की है ना, वो बताते हैं कि मैं आ रहा था तो लड़का आया था, वो ये देख के गया है। और तो कहता वो कहाँ गया है, तो वो रवि जो है फ़ौरन भाग के आता है बाहर, तो कोई नहीं होता है, तो बाइक स्टार्ट करने लगता है। उसकी चाबी वो अंदर ही भूल आया होता है। तभी एक आदमी वहाँ से निकलता है तो उसकी बाइक ले लेता है, कहता है अभी मैं थोड़ी देर के लिए ले रहा हूँ। फिर वो उसे ढूंढते हुए जाता है, उसको उसको देख लेता है, उसके पीछे पीछे जाता है। तभी फिर वो उसे मिल जाता है, उससे कहता है कि ये बता अभी तुम वहाँ पे एक पार्सल दे के आए हो, तो तुम्हें वो किसने दिया था? वो कहता है कौन सा? कहता है बताता है, तो कहता है देखिए ऐसे तो फिर बहुत सारे लोग मुझे देते हैं, ऐसे मैं क्या बता सकता हूँ। और इधर दिखाते हैं कि निवी और इधर जो साकेत बात कर रहे होते हैं। निवी कहती है कि साकेत से कि अब तुम खुश हो जाओ, क्योंकि जो हमने काम किया है बहुत अच्छा काम किया है, और जब इसके रिजल्ट्स आएंगे तो तुम देखना मैं भी खुश हो जाऊंगी और तुम भी खुश हो जाओगे, इसलिए अब बिल्कुल भी टेंशन मत लो और खुश हो जाओ। तो वो कहता है साकेत कि मैडम जी एक बात है कि जितना आप हल्के में ले रही हैं ना, उतना हल्के में मत लीजिए। जो हमार हमारा प्लान था जब तक वो सक्सेस नहीं होगा तब तक हमें चौकन्ना रहना होगा, क्योंकि किस्मत कभी भी करवट ले सकती है, इसलिए आप इतना ज़्यादा मत सोचिए। तो वो कहती है कि तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है क्या, उन्हें कैसे पता चलेगा, हमने जो किया है हमें पता है हमने सही किया है। तभी वहाँ उनका मंजू जी का फ़ोन आ जाता है निवी के मोबाइल पर। तो वो साकेत से कहती चुप रहना, तो फ़ोन रिसीव करती है। मंजू जी कहती हैं कि निवेदिता जी मैंने आपको फ़ोन किया, आपको पता है यहाँ पे क्या हो गया? तो वो कहती क्यों क्या हो गया आंटी जी बताइए ना। तो वो बताती है कि यहाँ पे ना बहुत प्रॉब्लम हो गई है और देविका के साथ ऐसा। तो वो कहती है अरे आंटी जी ये क्या बता रही हैं आप? वो कहती है हाँ
तो कहती है अच्छा फिर? तो वो कहती है मैंने सोचा मैं आपको बता दूँ। तो वो कहती तो रवि तो बहुत परेशान होगा ना? तो कहती है हाँ रवि बहुत परेशान है, वो बेचारा भागा भागा घूम रहा है और पीछे पीछे गया है उसे ढूंढते हुए। मैंने सोचा आपको बता दूँ क्योंकि आप तो ना अपनी सी है ना। तो वो कहती जब आपने बताया है तो बिल्कुल मैं वहाँ पे आऊँगी और आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए आंटी जी, मैं आ रही हूँ, ठीक है, आप बिल्कुल भी टेंशन फ्री हो जाइए। तो वो कहती है हाँ। तभी फिर जो है यहाँ पे निधि जो है बात करके फ़ोन कट कर देती है। साकेत कहता है क्या हुआ? तो वो बताती है कि मंजू आंटी का फ़ोन था, वो बता रही थी और जैसा हमारा प्लान था ना सब कुछ वैसा ही हुआ, तो अब टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इधर जो है रवि को वो आदमी मिल जाता है और वो उससे कहता है कि ये बताओ कि तुम तुम ही आए थे ना मेरे घर पे, वो पार्सल दे के गए थे। तो वो कहता है कि कौन सा? तो वो कहता है कि बताता है, तो कहता है देखिए, तो कहता है कि ये बताओ तुम्हें किसने दिया था, कौन था? वो कहता है मुझे जाने कितने लोग देते हैं, मैं कहाँ कहाँ देने जाता हूँ, ऐसे में किसका किसका चेहरा याद रखूँगा, ये बताइए, अब आपकी मदद मैं तो नहीं कर सकता हूँ। तो वो बताता है कि मेरी वाइफ के साथ ऐसा ये वो सब बताता है। तो वो कहता है कि तब मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूँ, मुझे तो नहीं याद है कितने सारे लोगों से मिलता हूँ, और आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, आप जाइए और ढूंढिए, क्योंकि मैं मदद तो नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मुझे सच में नहीं याद है। और तो वो फिर वो कह के चला जाता है। रवि सोचता है अब मैं क्या करूँ, पता नहीं देविका किस हाल में होगी, मैं देविका को कैसे ढूँढूँ। वो बहुत टेंशन ले रहा होता है इतना ज़्यादा, क्योंकि उसी से एक वो था कि पता चल सकता है, लेकिन उसने भी कह दिया होता है कि नहीं, क्योंकि उसे तो सच में ही नहीं पता होता है। तो रवि फिर बहुत सोचता है क्या करूँ, बहुत उसे गुस्सा आता है। और इधर जो निधि होती है वो साकेत से बात कर रही होती है कि अब मंजू आंटी का कॉल था तो वो बता रही थी, अब सोच लो कि इन लोगों के मन में क्या, इन लोगों को तो लग रहा है कि अब जो है देविका नहीं आएगी, तो तुम्हारा सही है, मुझसे ज़्यादा तुम लकी हो इस मामले में, थोड़ा ज़्यादा हो, क्योंकि अब तुम्हें तो तुम्हारा प्यार मिल गया है, तुम अपने प्यार की शुरुआत कर सकते हो, लेकिन मुझे जो है अभी थोड़ा टाइम लगेगा अभी उस चीज़ को सही करने में, और तुम्हारे लिए सही है, तुम क्यों बैठे हो, तुम अपनी शुरुआत करो, क्योंकि अब तो देविका तुम्हारे पास ही है, तुम अपने प्यार की शुरुआत कर सकते हो। और मुझे जाना होगा अब वहाँ पे, मंजू आंटी ने मुझे कहा था तो मुझे जाना पड़ेगा, और तुम आराम से बैठो, अब हम लोग का जो प्लान है वो सक्सेस हुआ है तो अब सेलिब्रेशन तो बनता है ना, तो तुम आराम से सेलिब्रेट करो और मुझे अब यहाँ से निकलना होगा।
तो वो कहता है, अरे तो मैं भी चलता हूँ ना, कम से कम मुझे भी तो देखना है कि उसकी रवि की हालत क्या है। तो वो कहती है अच्छा तुम जाओगे, तुम आज जाते पहले तुम इतनी बेइज्जती करा के आए थे, अब क्या सोच रहे हो फिर से तुम्हारी हो, और फिर इस बार वहाँ पे ना मैं तुम्हारी कोई मदद भी नहीं कर सकती हूँ, इसलिए तुम यहीं रहो। तो वो कहता है कि अच्छा तो आप मुझे कॉल करके बताना कि वहाँ पे क्या हाल है। तो कहती ठीक है मैं बताऊँगी, लेकिन तुम मुझे कॉल नहीं करोगे, मैं तुम्हें खुद ही कॉल करूँगी, ठीक है तुम तब तक वेट करना मेरी कॉल का और ख़ुद से कोई कॉल मत करना। तो साकेत कहता है ठीक है मैडम जी मैं कॉल नहीं करूँगा, आप ही मुझे कॉल कर लीजिएगा। वो कहती है हाँ ठीक है फिर अब मैं जाती हूँ। तो कहता है ठीक है। फिर जो निवेदिता होती है वहाँ से उठ के चली जाती है और साकेत मन ही मन बहुत खुश हो रहा होता है क्योंकि उसका तो काम बन गया होता है, देविका उसे मिल चुकी होती है। तो वो सोचता है कि अब तो ठीक है। अब फिर आगे दिखाते हैं कि इधर जो है देविका होती है उसे होश आ जाता है। वो कहती है कि मुझे यहाँ क्यों पकड़ के रखा हुआ, मुझे घर जाने दो और ये सब क्यों कर रहे हो मेरे साथ ऐसा, तुम लोग कौन हो और मुझे घर क्यों नहीं जाने दे रहे हो। तो वो लोग कहते हैं अच्छा तुम्हें जानना है हम लोग कौन हैं, हम लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, और तुम्हारे घर में तो आप ये लोग सोच रहे होंगे ना कि अब तुम नहीं आओगी, तुम सोच रही हो आएंगे लेकिन नहीं आएंगे, अब वो लोग जो है अब इसी गम में रहेंगे। तो दूसरा वाला कहता है कि तुम जानना चाहती हो ना, तो यही है कि रवि अब तुम्हें भूल जाए और सारी ज़िंदगी ऐसे ही तुम्हारे गम में रहे। तो वो एक चिल्लाता है कि तुमसे किसने कहा था बताने के लिए। फिर इधर दिखाते हैं कि यहाँ पे जो है मंजू जी कहती हैं साक्षी से कि देखो सच तो सच है, जितनी जल्दी मान लोगी ना उतना ही अच्छा होगा, तुम अपने घर वालों को फ़ोन करके बता दो ना क्या हुआ है, जिससे कि उन्हें भी तो पता चलना चाहिए ना, उनका भी ये हक है। पर साक्षी बेचारी बहुत दुखी होती। मंजू जी कहती फ़ोन लेके आओ और फ़ोन करके उन्हें बताओ ताकि जो है उनका भी तो हक बनता है ना। तो वो, वो रोने लगती है और यहाँ पे रवि भी बहुत परेशान होता है कि क्या करें क्या ना करें। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।